हाई फ्रेंड्स कल हमने लिमिट्स के कुछ बेशिक टोपिक को गmbol को डेखा था बेशिक क्या रिखा था देखा था कि infinity upon infinity type की problem को किस तरह स्वल करते हैं और देखा था कि जिरो अपॉन 0 कि type की problem को किस तरह solve करते हैं एल hospital rule हमने सीखा था है ना बड़ा मज़ेदार rule था अब हम कुछ और problems को solve करते हैं है ना पहले infinity upon infinity की देखेंगे उसके बाद क्या करेंगे ना infinity minus infinity की देखेंगे है ना चलो let's start with question ज्यादा पक्वास ना करते हुए question से दुआर करते हैं लेखा है limit n tends to infinity factorial n प्लस 2 प्लस factorial n प्लस 1 divided by factorial n प्लस 2 minus n प्लस 1 minus n प्लस 1 ठीक है इसको हमें evaluate करना है n tends to infinity जिरो नहीं है जिरो जिरो होता तो direct hand रख सकते थे कोई tension वाली बात नहीं और factorial के अंदर कैसे रखें यह भी एक सोचने वाली बात है तो अंदर किसने बोला है रखने को पहले factorial को solve कर दो limit n tends to infinity n प्लस 2 बाहर लिया तो अंदर क्या बजा factorial n प्लस 1 clear है न कानी बोलो प्लस factorial n प्लस 1 को कुछ नहीं छेड़ना चाड़ना ऐसे यहां से n प्लस 2 को बाहर लिया तो अंदर क्या बचा factorial के n प्लस 1 minus factorial n प्लस 1 ओके limit n tends to infinity ओपार से factorial n प्लस 1 कॉमन factorial n प्लस 1 कॉमन क्या बचा n प्लस 2 प्लस 1 क्यों रहे चाचा निच्चे से बचाओ n प्लस 1 factorial कॉमन क्या बचा n प्लस 2 minus 1 ठीक है factorial n प्लस 1 से factorial n प्लस 1 टकम तो फैक्टरल के चक्कर तो वह खर तम limit n tends to infinity n प्लस 3 अपार n प्लस 1 अच्चा क्या तुम डारेक्ट यहाँ पर infinity रख सकते हो ना जी न यह इंफिनिटी प्लस 3 not defined infinity plus 1 not defined का करते हैं ऐसे case में ऐसे case में का करते हैं dividing by n बोथ numerator and denominator तो n upon n 1 plus 3 upon n यहाँ पर भी 1 यहाँ पर भी 1 upon n क्या आप आप n की जगा पर infinity tends to put कर सकते हो तो yes 3 upon infinity is 0 1 upon infinity is 0 clear न अब रख सकते हैं तो रखो 1 प्लस 0 1 प्लस 0 1 upon 1 answer is 1 ठीक है तो n tends to infinity x tends to infinity टाइप की प्रव्लाम को इस तरह से solve करना है 1 upon n की form में बराना है clear कोई देकर में टाब देज को note कर लेना अच्छा शवाल था जही मेंच में हुआ था जही मेंच में ठीक है अब देखो और कुछ question देखते हैं तो infinity upon infinity की ही form बन रही थी form number 2 को देखते हैं यह किस तरह की form है limit x tends to infinity x minus x minus under root x square plus x और बच्चों limit x tends to infinity अच्छा क्या पहले तो यह चेक करना form क्या बन रही है क्या आप डारेक्ट यहाँ पर x is equal to infinity पूट कर सकते हो नहीं जी नहीं जी infinity तो मतलब भी नहीं बनता infinity minus infinity is infinity infinity minus infinity is infinity तो जब भी बच्चों infinity minus infinity की form बने सबसे पहले rationalization करते हैं क्या करते हैं rationalization जब भी infinity minus infinity की form बने सबसे पहले rationalization करते हैं तो करे करे कुछ करे infinity minus infinity का करें? rationalization यानि कि इसके उल्टे साइन से conjugate से x square plus x upon x plus x square plus x से multiply सी मार दो limit x tends to infinity क्या बना रहे? a minus b a plus b a square minus b square x square minus x square minus x ओके नीचे जो का तूँग अब ये अंडरूट x लगा दिया मैंने तुमने आमी ने दे लिए हो यार x square plus x अच्छा जी x square से x square टका क्यों ने टका? limit x tends to infinity क्या बचा? minus x upon minus x upon under root x square plus x सेल असमान से अटके खजूर पर लटके अभी infinity minus infinity से पास किये और infinity upon infinity पे कुदे infinity upon infinity करेंगे न यहां से लेको limit x tends to infinity करते हैं कुछ उपर कुछ नहीं कर सकते minus 6 नीचे से x ऐसे ही लिखा यहां से under root के अंदर से x square common लिया क्या common लिया? x square जो बाहर आकर क्या बचा रहे? x x square था तो 1 x upon x square 1 upon x अभी नौट अंकी सब जानते हैं x square से multiply x square से divide ठीक है? अब यहां से पूरे में से हम x common इचे से ले सकते हैं क्या? तो limit x tends to infinity minus x upon x common क्या बचा रहे? 1 plus under root 1 plus 1 upon x x से टका x क्या अब आप x की जगाव पर infinity रख सकते हो? मतब tends to infinity सकते हो तो answer is yes अभी yes minus 1 upon 1 plus under root 1 plus 1 upon infinity 0 यानिके 1 plus under root 1 answer is minus 1 upon 2 कोई देकत समझे किस तरे से करते हैं क्योश्चन? नोट करो तो infinity minus infinity की फॉर्म जब भी आपको मिले सब से पहले rationalization दे मारो एक और करोगे? चलो बिटा देसको चूकर मेरे मन को कि या तू ने क्या इशारा बदला ये मौसम अरे सेर सिंगर हो गया हो limit x tends to infinity x square plus x plus 1 under root x square plus x plus 1 minus under root x square plus 1 under root under square root क्या फिर से आप x की जगा पर infinity रख सकते हैं रहे बबाबा? ना जी ना infinity plus something is infinity minus infinity बनी form infinity minus infinity तो तरीका बताया rationalization का करेंगे? rationalization limit x tends to infinity इसके उल्टे y से उपरण चे मल्टिप्लाइ करो direct around a minus b a plus b यानके a square minus b square upon upon में इसका उल्टा चाजा x square plus x plus 1 minus नहीं plus x square plus 1 ठीक बाद? लिख दें x square से x square कट्टम 1 से 1 ही कट्टम limit x tends to infinity x tends to infinity का करी? का करीब हो? under root x square plus x plus 1 plus under root x square plus 1 का करीब हो? क्या x square common लेले इस बार? बिल्कुल लेले कोनों दिक्कत नहीं रहे? कोनों दिक्कत नहीं? क्या common लेले? x square तो क्या आया? limit x tends to infinity x upon नीचे से x square common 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 लेले तो क्या बचा? 1 plus 1 upon x plus 1 upon x square यहां से भी x square मतलब x बार जाएगा क्या बचाएगा? 1 upon 1 plus x square को दिक्कत वारी बार? नीचे से x common नीचे से x की value मतलब x common लिया तो limit x tends to infinity उपर x upon नीचे से भी x और x x common मारा क्या बचा रेंदर? अंडरूट 1 plus 1 upon x plus 1 upon x square plus अंडरूट 1 plus 1 upon x square x x कट्था क्या बचाएगा इंफिनिटी रसकते हो? हाँ जी 1 upon infinity is 0 1 upon infinity square is 0 ठीक है? रखो 1 upon 1 अंडरूट के इंदर चल रहा है? कहा है? 1 plus 1 upon infinity 0 1 upon infinity square 0 अंडरूट 1 plus 0 2 कितना मिला रहे? 1 plus 1 2 1 upon 2 NOT IT NOT IT NOT IT NOT IT अब इसको मिटा ले? अब बच्चों कुछ special type के format यहना special type के format क्या है special type के format? यह क्या बला है special? सबसे अलग सबसे जदा अगर लेमेट अगर लेमेट अगर लेमेट x tends to infinity x tends to infinity की टाइब कुछ ऐसा मिले a0 x square x की पावर m चलो P कुछ को और coefficient x की पावरご다टty ही जाए a2 x की पावर m-2 गड़ती जाए x की क्या गड़ती जाए a e-N तक और x की पावर 0 हो जाए है न x की पावर क्या हो जाए? 0 हो जाए ऐसे गड़ते गड़ते निचे भी ऐसा कुछ हो Bout X की पावर N हो, जरूर ही नहीं के M ही हो, अच्छा, B1 कोई और कोफिशेंट, X की पावर फिर से घटती जाए, B2 X की पावर N-2 घटती जाए, घटती जाए, BN X की पावर 0 हो जाए, ऐसे घटते घटते, ठीक है, तो ये special pattern बहुत कॉम का है, बहुत question इस पे आ सकता है, बहु अच्छा आता है, ये पता नहीं तार का क्या हो गया, ओके, चालो, तो limit X tends to infinity, देखो, अच्छे छोड़ो इसका ना, मैं इसकी direct value तुम्हें बता रहो ना, कुछ pattern इसका अधर नहीं, देखो इसका answer, इस पूर ये limit का answer सकता है, कब, when M is less than N, है ना, जब उपर पावर 2 अगर ये M और N बराबर हो, if M equals to N, आगे वालों को नहीं देखना, ठीक है, A not upon B not आजाएगा, और क्या answer का answer आएगा, इसका answer इंफिनिटी आ सकता है, if M is greater than N, प्लस इंफिनिटी आजाएगा, इधर को बढ़ता हुआ, यहाँ पे condition देखने ना, A not B not greater than 0, A not into B not, इन दोनो A not B not less than 0, ठीक है, A not B not क्या हो, less than 0, इन दोनों को multiply करके, minus 2 into 2, minus 4, less than 0, तो minus infinity answer जाएगा, limit बच्चों, कुछ लोग सोचते हैं कि हमेशा है, finite number ही आता है, limit is not always a finite number, limit में भी infinite, ठीक है, कुछ ऐसा हो सकता है, मता ही न पाएगा, अप्रोच ही ना कर पाएगा, किस चीज को य यो, 1 upon x का क्या तुम finite number निखालता हो कि कभी, सच इसको क्या अप्रोच कर लोगी, 1 upon x का ग्राफ याद हो तो, 1 upon x का ग्राफ यह रहा, क्या x कभी 0 की तरह बढ़ेगा, 0 से अप्रोच करते रहो जाएगा, नी, ठीक है, तो क्या answer इसका, not defined, ना जी, ना, यह नहीं होता approach, out out of register, out of my league, ठीक है, तो यह बहुत important pattern है, यह आप याद रखेंगे, अभी मैं इसके question आऊँगा, प्यारे-प्यारे, means वगेरे में आया हुए, ठीक है, advance में आया हुए, वो हम को नेगे, मिटादे इसको, इसको लेख लेना, बहुत important है, okay, less than में 0, बराबर में A note upon B note, यह र evaluate limit, x tends to infinity, x tends to infinity, अच्छा, limit करो जहाना है, 0 नहीं थी, infinity, A x square plus B upon x plus 1, A x square plus B upon x plus 1, इसको evaluate करो, और condition क्या है, when A is greater than or equal to 0, यह दो condition बिसिकली देदी, एक बार A is greater than 0 ले ले लेंगे, एक बार A equal to 0 ले लेंगे, एक बार A का मतलब क्या बनेगा, क्या बनेगा, क्या यह वह वहल बढ़ी, फिर घटी, फिर घटी, फिर घटी, घटी, हाँ जी, बड़ी, x की पार बढ़ी, फिर घटी, फिर घटी, फिर घटी, हाँ जी, same pattern बना रहे है स're, हैना, बना pattern, बना, अच्छा, case number one, case number one, when x is greater than, oh, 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 a is greater than zero, यह ए जिरो से बढ़ा होगा, toå क्या होगा, a 0 स उपर की पावर बड़ी नीचे की पावर छोटी तो इसका मतब क्या होएगा M greater than N M greater than N देखो ना यार उपर की पावर बड़ी X की पावर M M बड़ा N छोटा X की पावर N ठीक है? पैटर्न यादा है ना X की पावर M एक ही कुछ बड़ी होएगी तो X स्क्वार वहार रहेगा और X की पावर 1 उसे छूटा हो जाएगा यानकि M is greater than N बोले तो numerator की जो पावर है या डिग्री है that is greater than degree of denominator तो answer बताओ क्या था? M greater than N के लिए answer क्या था? infinity तो limit क्या आगई? infinity इसको हम इस तरह से approach नहीं कर सकते सर case number 2 case number 2 when X is sorry A is equal to 0 case number 2 when A is equal to 0 तो यार A को 0 लोगे तो क्या मनेगा? A 0 होगे तो ये तो गाय होगे तो क्या बचा? ऐसा बचा ना फिर तो limit X tends to infinity B upon X plus 1 numerator की पावर? 0 denominator की पावर? 1 power बतला है X की power या तो obviously M is less than N और जब M less than N M less than N होता था तो क्या answer रहता था? तरे बचा जल्दी होता हो जब M less than N होता था तो क्या answer रहता था? Gyro क्या answer रहता था? Gyro answer कितना आ गया? 0 ठीक है? तो एक infinity होगे और एक 0 होगे अगला कोशन देखता है मिटाते हैं सावाज गया ना? चोटा चोटा मगर प्यारा प्यारा कोशन कभी कभी वो A B के value पूछ लेगा find the values of A B इस तरहें से तेखते हैं अगला प्रस्शन यार मैं थे तो मुझे किताब में से भालवार दिखना पड़ता है प्रस्शन पुझे यार थोड़ी न गयते हैं x tends to infinity limit x tends to infinity x tends to infinity कहांगे बे x square plus 1 upon x plus 1 x square plus 1 upon x plus 1 minus ax minus b रहे बबाब minus ax minus b करना के रहे बराबर 0 ते रखका अच्छा यह 0 के बराबर रहे हैं find the values of a and b find the values of a and b बहुत प्यरा पुशन है a और b की वेला निकालो find the values of a and b अभी तो कुछ pattern ने बनना यार यह बिचारे अलग था लगे तो इनको मुख्य धारा में शामिल करते हैं l से हम लेते हैं x plus 1 x square plus 1 minus x square minus ax minus b x minus b कोई देकत वाले बात कोई बुरी बात जल्दी बताओ चलो limit x to infinity pattern ना ना बड़ी पावर चुट्टी पावर बड़ी पावर वाले एक जगह 1 minus a x square चुट्टी पावर x वाले एक जगह minus minus common a plus b into x नहुने वाले एक जगह plus 1 minus b नहीं मतलब बिना पावर वाले upon नीचे तो कुछ गढ़ना है नहीं यार x plus 1 और इसका अंसर आरा 0 लो आंसर दिरेक का उसने इटेंचन नहीं आंसर दिरेक का इसमार है और करने का यह भी कि वहले लिखा ले आंसर कि इतना आरा 0 आ रहा है यार 0 कब आएगा रहे 0 कब आएगा याद करो 0 अंसर कब आता है 0 अंसर तब आता है इस लिमिट का when m m is less than n सब्सक्राइब ना m मतलब उपर की पावर नीचे की पावर से छोटी हो छोटी हो छोटी हो आचा नीचे की पावर तो कुछ नहीं है मतलब पुछ है n is equal to 1 देखा ला n is equal to 1 देखा a not a1 b1 a b not b1 ठीक है उपर की पावर कितनी है कितनी होनी चाहिए 1 से कम होनी चाहिए समझे ला अगर यार इसका आंसर पूरे का 0 आना है तो हमें हमारे पास condition क्या है m is less than n जो m है यानके निमरेट ठीक पावर है वो डिनोमेटर से छोटी होनी चाहिए तो निमरेटर गी डिनुमेटर की पावर कितनी 1 तो उपर पावर x की होनी नहीं चाहिए यह भी 0 होना चाहिए यह भी 0 होना चाहिए तब इतो is power नहीं बचेगिए थेक है 1 minus 1 A should be equal to 0 तो A कितना एक 1 And pula i यह सब नमूना बंते भी 0 प्लस B बराबर भी 0 A की वेल्यू 1 प्लस B is equal to 0 तो B कितना आ गया, minus 1, clear, A और B की वेल्यू निकाल ले थी, वो हम calculate कर चुके हैं, अगला question तुम खुद से लगा लोगे, मिटा दू, तो इस pattern पर question आते हैं, यह means वगरा में आ जाते हैं न ऐसे यार, और advance में तो आते हैं, okay, question, question, बता नहीं कौन सा है, मैं नमबने लिखूँगा, limit x tends to infinity, limit x tends to infinity, यह रहा, क्या रहा, क्या रहा थे, x square, अबे, x square, अबे, x square, plus 1, upon, x plus 1, minus ax, minus b, equals to 2, equals to 2, define the values of a and b, equals to 2 ही है न, तो भाया, a और b की value, बताईए, equals to 2, equals to 2, सारी condition याद करो, m is less than n, answer आता है, 0, m दाबर n, answer आता है, a0 upon b0, m is greater than n, answer आता है, infinity, तो बताओ, यार, equals to 2, इन में से कौन सा, 0, तो 2 है, नहीं, infinity भी 2 है, नहीं, तो a0 upon b0, 2 हो सकता है, अबे, constant है, a0 upon b0, और 2 भी क्या है, constant है, तो क्या लगाने वाले, m बराबर n, सही है, answer 0 नहीं है, मतलब m less than answer नहीं है, answer infinity नहीं है, m greater than n नहीं है, answer एक constant number है, which is a0 upon b0 is also constant, तो क्या करना इस बार, m बराबर है, लेकिन फाहूं तो बना हो ना पहले, limit x tends to infinity, पर से करना पड़ेगा, क्या, minus ax square, minus a, minus bx, minus b, upon x, plus 1, कोई टेंचन, कोई बरी बात तो नहीं है, limit x tends to infinity, 1 minus a, into x square, plus, नहीं, minus, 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 minus ax आएगर, minus a, plus b, into x, plus 1, minus b, over, over, तो बोलिंग में हो तैसा, क्या बद करता रहे, बराबर 2, बराबर 2, तो एक finite number है, और finite number होने के लिए, m, बराबर n होना चाहिए, यारिके, उपर वाले की जो power है, वो कितने होने चाहिए, n के बराबर, तो नीचे वाले की power कितने है, 1, उपर वाले जाए, 1, एक इतना होना चाहिए, 1, ठीक है, ओके, बर 1, अब एकी value 1 इज़र पुट कर दो, a, plus b, के बारे में कुछ कह नहीं सकते है, क्या पता कितना होए, a, plus b, के बारे में, बीकुछ कह नहीं सकते है, मिटा दे, इतना, मिटा दे, ये वाला मिटा दाता हूं, ठीक है, इसका answer, 2 आ रहा है, लिमिट का, अब लिमिट को solve करेंगे, एक एक इवेल्यो पुट कर देंगे, एक इवेल्यो पुट कर देंगे, एक इवेल्यो पुट कर देंगे, तो जीर हो जाएगा, काम ख़तम, यहाँ पर जरू पुट कर दो, तो कितना है, बताओ, लिमिट, x tends to infinity, 0, Delta, minus 1 प्लस B, minus 1 प्लस B, यहाँ, एक इवेल्यो फुट 1 रख सकते दो, एक इवेल्यो निकाल देंगे, multiply by x, plus 1-B, एक ँपुट 1 एक उल्यो पुट कर देंगे, thousand, एक इष को ईwnविन्यो प्लस B, मैंना और, एक अगा इऌन देंगे, तो पता है, कि आगर मैं x से अभी तो वह सिखाया था थोड़ी दिर पहले, x डिवाइट करो कितना है, minus 1 plus b, plus 1 minus b upon x, plus 1 plus 1 upon x, ठीक है, अब तो रख सकते हो नहीं, infinity, रख दो, कितना हो चा, minus 1 plus b, ये तो 0 हो गया, something upon infinity is, hello, उदर हो, 0 upon 1, 1 upon infinity is 0, करो, b plus 1 ब्रावर, minus 2, b ब्रावर, minus 3, answer, b ब्रावर, minus 3, okay, डन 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 डन, ठीक है, मिटा दे, कुछ और कुफण लगाता है, कुछ और कुफण,